दोस्तों, क्या आप भी अपने purane sikke और नोटों को सेल करना चाहते हैं? तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या सही तरीका है purane sikke और नोटों को सेल करने का। अगर आज की वीडियो आप पूरी तरह से देखेंगे तो आपको सारी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी और आप इसके बाद काफ़ी आसानी से अपने सिक्के और नोटों को सेल कर पाएंगे। आज के समय में सभी लोग पैसा कमाना चाहते हैं और purane sikke और नोटों को सेल करके भी आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं, पर आज के समय में ये काम आसान नहीं रह गया है। ऑनलाइन फ्रॉड की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, तो आप किस तरह से बिना फ्रॉड में फंसे हुए अपने सिक्के और नोट सेल करेंगे, जान लेते हैं इसकी पूरी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में। वीडियो में हम आगे बढ़ें इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। दोस्तों, किसी भी सिक्के और नोट को सेल करने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि जो सिक्का या नोट आप सेल करना चाहते हैं वो असल में रेयर यानी कीमती है या नहीं। आप में से बहुत से लोग यूट्यूब पर कई सारी वीडियोस देखते हैं जिनमें किसी भी सिक्के की कीमत लाखों और करोड़ों बता दी जाती है और आपको ऐसा लगता है कि आपका सिक्का भी लाखों और करोड़ों की कीमत रखता है, पर हर पुराना सिक्का और नोट कीमती नहीं होता। किसी भी purane sikke और नोट की कीमत उसकी रेयरिटी पर निर्भर करती है, यानी वो सिक्का या नोट कितनी कम मात्रा में बना है। जितनी कम मात्रा में वो सिक्का या नोट बनाया गया होगा उसकी मार्केट में उतनी ही ज़्यादा डिमांड होगी और उसकी वैल्यू उसी हिसाब से बढ़ जाएगी। तो आप अपने purane sikke और नोट की वैल्यू किस प्रकार जानेंगे, चलिए हम आपको बता देते हैं। अपने purane sikke और नोट की वैल्यू जानने के लिए आप हमारी यूट्यूब वीडियोस को चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारी वेबसाइट IndiaCoinMill डॉट कॉम पर purane sikke और नोटों की प्राइस लिस्ट भी आप चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही डिटेल में नोट और सिक्कों की वैल्यू जानने के लिए आप इन दो बुक्स को भी बाय कर सकते हैं। इन बुक्स का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए अब हम जान लेते हैं कि purane sikke और नोटों को आप किस प्रकार से सेल करेंगे। purane sikke और नोटों को सेल करने के आसान तरीकों में से एक तरीका है OLX और क्विकर। इन वेबसाइट्स पे जाकर आप अपने नंबर से रजिस्टर कर सकते हैं और अपने purane sikke और नोटों की पोस्ट यहां पर डाल सकते हैं। पर ये जो तरीका है इतना ज़्यादा सफल नहीं है, क्योंकि जो लोग भी यहाँ पर अपने purane sikke और नोटों के विज्ञापन पोस्ट करते हैं उनके पास जो कॉल आती है वो अधिकतर फ्रॉड लोग ही करते हैं। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप किसी भी अनजान व्यक्ति को किसी भी प्रकार का पैसा ट्रांसफर ना करें। इसके बाद हमारा जो दूसरा तरीका है सिक्के और नोट बेचने का, वो थोड़ा सा कठिन है और हर व्यक्ति के लिए इस तरीके को अपनाना थोड़ा मुश्किल काम हो सकता है।
तो हमारा जो दूसरा तरीका है वो है कॉइन ऑक्शंस। हमारे देश में कई सारे बड़े कॉइन ऑक्शन हाउस हैं जो कि purane sikke और नोटों की नीलामी करवाते हैं, पर यहाँ पर जो सिक्के और नोट सेल होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा रेयर होते हैं, यानी उनकी जो संख्या है वो बहुत ही सीमित होती है, जिसकी वजह से ये कॉइन ऑक्शन हाउस इन सिक्कों और नोटों की नीलामी अपनी वेबसाइट्स और कॉइन एग्जीबिशंस के दौरान करवाते हैं। कॉइन ऑक्शंस के दौरान सिक्कों की नीलामी में जो सबसे अधिक बोली लगाता है, सिक्का या नोट उस व्यक्ति को बेच दिया जाता है। हमारे देश में कुछ बड़े कॉइन ऑक्शन हाउस हैं, तोडीवाला ऑक्शंस और क्लासिकल न्यूज़मेटिक गैलरी। इन ऑक्शन हाउस में आप किस तरह से भाग ले सकते हैं, इसकी जानकारी आप इनकी वेबसाइट्स पर जाकर चेक कर सकते हैं। इसके बाद हमारा अगला तरीका है जिसकी मदद से आप आसानी से purane sikke और नोट सेल कर सकते हैं, वो है कॉइन exhibition. इन कॉइन एग्जीबिशंस में देश भर से बहुत से बड़े-बड़े कॉइन सेलर्स अपने स्टॉल इन exhibition में लगाते हैं, पर ये सेलर्स आपसे केवल ऐसे कॉइन्स और नोट ही बाय करेंगे जो कि बहुत ही अधिक रेयर हों। तो कृपया करके आप किसी ऐसे सिक्के और नोट को इनके पास लेकर ना जाएं जो कि बिल्कुल साधारण हों। तो ये थे कुछ तरीके जिसकी मदद से आप अपने purane sikke और नोटों को सेल कर सकते हैं। पर मैं आपसे एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपको जो भी सिक्के और नोट सेल करने हैं उनकी आप डिटेल में वैल्यू जान लें, जिसके लिए आप हमारी वेबसाइट Indian coin mill dot com को विजिट कर सकते हैं और यहाँ पर हमने काफ़ी सारे purane sikke और नोटों की प्राइस लिस्ट इंसर्ट की हुई है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को ज़रूर दबा लें।